So hello students, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि सभी अच्छे होंगे, हेल्थी होंगे एंड फिट होंगे। Now friends देखिए, ये क्लास आज आप लोगों की शीट पर रहेगी। इससे जितनी भी प्रीवियस क्लासेस हैं मैंने आप लोगों को बोर्ड में करवा रखी हैं, जिसमें मैंने आपको quadratic equation, arithmetic progression, height and distance, statistics, surface area volume and the last one is circle, जो कि हमारी कंटिन्यू रहेगी। अभी चार क्लासेस कंप्लीट हो चुके हैं सर्कल के भी। तो एक बार आप प्लीज़ सभी लोग पुरानी वीडियोस जाकर देखेंगे, जहां पर मैंने आपको बोर्ड में क्वेश्चन करा रखा है, आप लोगों के सामने वाइट बोर्ड पर क्वेश्चंस आपको करवा रखा है। तो फ्रेंड्स देखिए, शीट में क्वेश्चंस करवाने का क्या रीज़न है कि अभी आप लोगों के पास देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको sample paper भी करवाने हैं, तो इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों को शीट में क्वेश्चन कराया जाए। फिर आपका कंस्ट्रक्शन चैप्टर है, वो भी आप लोगों का शायद ही मैं शीट में लूँ, आपको वाइट बोर्ड में भी करा सकता हूँ। तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी होते हैं तो जल्दी में देखने पड़ते हैं, इसीलिए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे आप लोगों के वो सब का सब मैं किस में कराऊंगा, शीट में कराऊंगा, ठीक है। तो हमारी रेगुलर जो क्लासेस चल रही हैं वो भी कंटिन्यू रहेगी, बोर्ड में भी रहेगी और साथ ही साथ आपका शीट में भी, ये जो शीट दिख रही है आपको, जैसी जो आज की क्लास है ये क्लास भी रहेगी। सो फ्रेंड्स देखिए, मैं इसकी अलग से एक प्लेलिस्ट बना दूंगा, उसके अंदर सिर्फ हमारी जितनी भी शीट वाली क्लासेस हैं, जितनी मैं शीट में करवा रहा हूँ वो रहेंगी। तो यहाँ पर मैं आज आप लोगों को sample paper करा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, cbse ने जो रिसेंटली भी sample paper लॉन्च कर रखा है 2021 एंड 22 के लिए, term 2 के लिए, जो कि class 10 का है मैथमेटिक्स का। तो मैं इसमें देखिए एक क्वेश्चन करके आपको करा रहा हूँ, जिससे कि जल्दी में आप लोग फटाफट से क्वेश्चन सॉल्व कर लें, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए हमारा पहला क्वेश्चन रहेगा आज। तो सेक्शन ए बी सी करके आप लोगों ने शायद देख लिए होंगे, सेक्शन ए बी सी करके आप लोगों का यहाँ पर पेपर आने वाला है। सेक्शन ए में आपके 2 मार्क्स के क्वेश्चन, सेक्शन बी में 3 मार्क्स के, सेक्शन सी में 4 मार्क्स के, और केस स्टडी भी इंक्लूड है इसमें, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए, तो आज का जो क्वेश्चन हमारा, देखिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन मैं आपको कराता हूँ, ये और में आ रहा है, देखिए ये 2 मार्क्स का, ये भी 2 मार्क्स का, ऑल राइट। ये दोनों ही क्वेश्चन आप लोगों के 2 मार्क्स के हैं। चलिए फ्रेंड्स, सो देखिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन, ये चैप्टर मैंने आप लोगों का ले रखा है, प्रीवियस क्लासेस में हमारी देख लेना, प्लेलिस्ट में arithmetic progression term 2 करके चैप्टर हमारा लिया गया है। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा गया है find the value of A twenty five minus A fifteen for the A P. So यहाँ पर देखिए एक ए पी आपको गिवन दे रखी है। सो फ्रेंड्स देखिए, इस ए पी का ये जो है आपका फर्स्ट टर्म कहलाया जाता है, जिसको हम कहते हैं ए वन, जिसको हम ए भी बोल सकते हैं, ये आप लोगों को पता होगा। डी क्या होता है हमारा डिफरेंस। डिफरेंस कैसे निकलता है, नेक्स्ट टर्म से जो भी है प्रीसीडिंग टर्म को माइनस करने पे डिफरेंस मिल जाता है, like 9 minus 6, 12 minus 9 and 15 minus 12। So I hope ये क्लियर होगा। तो 9 माइनस 6 6 करके आपको डिफरेंस जो है वो कितना मिल जाएगा, 3 मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, ये क्लियर होगा आप लोगों को। चलिए now friends, आपसे पूछा गया है कि A twenty five minus A fifteen निकालिए। तो मैंने आप लोगों को बताया था ए पी के लिए, ए पी का nth term find करने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है जो कि A N equal to A plus N minus one into D. तो ये आप लोगों को क्लियर होगा। सो, सबसे पहले देखिए A twenty five, so A twenty five कैसे निकलेगा, A plus twenty five minus one, देखिए ये होता है, मैंने बताया था आपको, ये होता है एन। सो ये हो गया आपका twenty five minus one into D. तो यहाँ से आपको ए ट्वेंटी फाइव निकालिए पहले, ठीक है। तो ए देखिए कितना है, सिक्स प्लस ये हो गया twenty four, what is the value of D कितना है आपका थ्री। तो I hope ये क्लियर होगा आप लोगों को। तो ट्वेंटी फोर थ्री जा तो कितना होता है यहाँ पर देखिए, ये हो गया सेवेंटी टू और ये हो गया आपका कितना सिक्स प्लस ये हो गया आप लोगों का सेवेंटी एट। नाउ आप लोग निकालिए ए फिफ्टीन। तो दोस्तों मैंने आपको एक चीज़ और बताया था, और भी शॉर्ट करने का क्या तरीका है। देखिए फ्रेंड्स, ए फिफ्टीन पूछा गया है तो आप लोग क्या करिए, सीधे लिखिए ए प्लस फोर्टीन डी, क्योंकि फिफ्टीन माइनस वन फोर्टीन ही होने वाला है। यहाँ पर ए की वैल्यू आपको कितनी मिलेगी, देखिए सिक्स है और डी आपको दिया गया है कितना थ्री। सो फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू और ये आ गया फोर्टी का एट। तो आप लोगों से पूछा गया है friends A twenty five minus A fifteen. So इसकी वैल्यू कितनी आएगी, इसमें से इसको माइनस कर दीजिए, you will get कितना आ गया देखिए थर्टी। सो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो कितना होगा, थर्टी होगा। I hope कि आपको क्लियर होगा। चलिए फ्रेंड्स, तो देखिए अब दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो इसी का और मैं एक और करके भी एक क्वेश्चन आ रखा है आप लोगों का। तो दोस्तों देखिए और करके क्या बोला गया है, ठीक है। If seven times the seventh term of an A P is equal to five times its fifth term, जैसा जैसा क्वेश्चन ने बोला है बिल्कुल वैसा ही लिखिए। देखिए फ्रेंड्स, सेवन्थ टर्म का सेवन टाइम्स, इट मीन्स दोस्तों देखिए क्या बोला है क्वेश्चन ने, सेवन्थ टर्म का सेवन्थ टाइम्स। तो बोला गया है कि सेवन्थ टर्म का सेवन टाइम्स। मैंने आपको बताया था फर्स्ट क्लास में, आपको बताया था सेकंड क्लास में भी आपको बता रखा है, जहाँ पर मैंने दो मार्क्स वाले क्वेश्चन करवा रखे हैं आपको, एक बार आप देख लेना, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, ठीक है। आई बटन में दे दूंगा आपको। वहाँ पर मैंने बताया था फ्रेंड्स कि ये जो सेवन्थ टर्म लिखा होता है और ये फिफ्थ टर्म लिखा होता है, इसका मतलब ही क्या होता है, एक तो ये लिखा है कि seventh term, all right, A seven, दूसरी चीज़ लिखी गई है ए फाइव, ऑल राइट। अब देखिए ये दोनों इक्वल हैं, बट इस इन पे भी एक कंडीशन जुड़ी हुई है। वो कंडीशन क्या है कि इस सेवन्थ टर्म का भी सेवन टाइम्स, ठीक है, seven times of seventh term equal to five times of fifth term. So अभी हमने यहाँ पर देखिए क्या किया है, ए फिफ्टीन को ए प्लस फोर्टीन डी लिखा है, तो आप लोग ऐसे करिए ए सेवन को ए प्लस सिक्स डी लिख सकते हैं, क्योंकि A plus N minus one into D होता है, सेवन माइनस वन सिक्स होता है। चलिए तो यहाँ से देखिए ये हो गया A plus four D. So I hope ये क्लियर होगा आप लोगों को, काफ़ी सिंपल टॉपिक है आप लोगों का, ठीक है। आपसे पूछा गया find the value of its twelfth term, तो देखिए यहाँ से आप निकालिए इसका आंसर, बहुत ईजी है। देखिए ये सेवन ए हो जाएगा और ये सेवन सिक्स जा फोर्टी टू डी हो जाएगा। ऐसे ही ये कितना आएगा फाइव ए और ये कितना फाइव फोर जा ट्वेंटी का डी हो जाएगा। सो I hope clear होगा। इसको यहाँ लाइए, सेवन माइनस फाइव ये हो जाएगा टू ए, ये वहाँ जाएगा, कितना हो जाएगा बताइए, फोर थ्री टू और ये आपका जाएगा देखिए माइनस का ट्वेंटी डी। एक बार मैं अच्छे से आपको बता देता हूँ, टू डी माइनस कितना फोर्टी टू डी, जो कि कितना हो जाएगा, so two A is equal to ये आ गया आपका फोर थ्री टू माइनस का ट्वेंटी टू डी, और यहाँ से आपको ए इक्वल टू कितना मिल गया माइनस इलेवन डी। तो देखिए ये कट जाएगा, तो A equal to minus eleven D. तो बस आप लोगों से पूछा गया गया उसको निकालिए। तो यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है कि फाइंड ट्वेल्थ टर्म। तो ट्वेल्थ टर्म मतलब ए ट्वेल्व, ए ट्वेल्व का मतलब ए ट्वेल्व का मतलब ए प्लस इलेवन डी, ठीक है, क्लियर है सबको। चलिए तो यहाँ से आप लोग निकाल सकते हैं। आ, तो देखिए ये हमारा क्लियर होगा आप लोगों को, seven A plus seven six forty two, five A plus five, five plus four twenty D, all right, clear है। चलिए सो ए ट्वेल्व पूछा गया है तो फटाफट से ए ट्वेल्व निकाल लीजिए, कोई बड़ी चीज़ नहीं है यहाँ पर ए ट्वेल्व निकालना। चलिए सो ए ट्वेल्व मैं लिख देता हूँ कितना होगा, A plus eleven D, all right, clear है सबको। अब दोस्तों देखिए ए ट्वेल्व निकालना है, जब ए आपको पहले से यहाँ पर ऊपर देखिए ये पहले क्वेश्चन में देखिए ए की वैल्यू कितनी आ रही है माइनस वन, इसको यहाँ रख दीजिए। तो मैं इसके बाद देखिए क्या करता हूँ, ए की वैल्यू माइनस इलेवन डी यहाँ रख देता हूँ, so minus eleven D plus eleven का D is equal to how much. तो देखिए ये आपका थोड़ा बाहर जा रहा है, ठीक है, और इसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। ये देखिए A twelve is equal to minus का इलेवन डी प्लस का इलेवन डी, जो कि कट जाएगा और कितना आ जाएगा ए ट्वेल्व की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी जीरो। सो यहाँ लिख देता हूँ मैं A twelve is equal to zero. So friends first class हमारी, थोड़ा कॉपरेट कीजिएगा, नेक्स्ट क्लास आपकी और बेहतर रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिएगा आप लोग A twelve equal to zero आ गया, ठीक है। सो इस एपी का ट्वेल्थ टर्म जीरो होगा, ठीक है, जिस एपी के बारे में बात हो रही थी। तो आई होप कि ये आपको क्लियर होगा। देखिए दो मार्क्स का ये हो गया और दो मार्क्स का ये हो गया, ये आप लोग अपना कंप्लीट क्लियर कर लीजिए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में इसी तरह पार्ट टू लेकर, जिसमें मैं आपको दूसरा क्वेश्चन sample paper का करवाऊंगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करेंगे सभी लोग, बेल आइकन को सभी लोग प्रेस कर लेना, डेली आप लोगों को क्लास मिलती रहती है। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए take care, good bye, have a nice day, stay home, stay safe and thank you.